This video is just for entertainment purpose. Everything said in this video doesn't mean to hurt anyone. Enjoy.
Hello guys, Mirchi News में आप लोगों का स्वागत है। आज हम वीडियो की शुरुआत करेंगे प्रीतो से। तो प्रीतो की जो वीडियो है वो काफ़ी दिनों तक नहीं आई थी। सब लोग सोच रहे थे कि आखिर क्या हुआ, क्योंकि प्रीतो ने तो व्लॉग डाला ही नहीं था। लेकिन अक्कू और पप्पू के व्लॉग से एटलीस्ट ये लोगों को पता चल चुका था कि प्रीतो जो हैं वो अपने मायके में गई हैं। और यहाँ आने के बाद तो सबको पता ही है कि वो क्वालिटी वाला टाइम स्पेंड करती हैं। तो लोगों ने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि जब वो यहाँ पर आती हैं तो उनको क्वालिटी वाला टाइम स्पेंड करना होता है और इसीलिए उनके व्लॉग्स भी आने बंद हो जाते हैं। पर इनके भाई और इनकी मम्मी ने थोड़ी सी हिंट तो पप्पू के व्लॉग में दे ही दी थी कि प्रीतो यहाँ पर क्वालिटी वाला टाइम कैसे स्पेंड करती है। मतलब उनकी मम्मी ने ढेरों काम गिनवा दिए थे कि प्रीतो तुमको अब ये सब काम करने हैं, जबकि प्रीतो तमन्ना लेकर आई थी कि उनको तो एंजॉय करना है और बेबी को मम्मा संभाल लेंगी। अब जो है प्रीतो का व्लॉग आ चुका है, तो यहाँ से हमें कुछ और बातें भी पता चल चुकी हैं। वो क्या कि प्रीतो ने बताया कि वो सैटरडे इवनिंग में अपने मायके आई थी। ओके, आगे उन्होंने बताया कि संडे जो है, संडे को उनके मायके में किसी की शादी थी, तो जहाँ पर उनकी मम्मी बिजी थी और इसीलिए वो अपनी मम्मी के साथ अच्छे से टाइम स्पेंड नहीं कर पाई, ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं कर पाई। लेकिन फिर भी मम्मी ने बेबी की मालिश कर दी, जो एक बहुत बड़ा काम है, क्योंकि इनके ससुराल में शायद कभी इनकी सास नहीं करती हैं, तभी शायद इसीलिए इन्होंने कभी बताया भी नहीं है। लेकिन जब जब ये मायके आती हैं तो व्लॉग बनाना भूल जाती हैं, बाकी बातें बताना भूल जाती हैं, लेकिन ये बताना बिल्कुल भी नहीं भूलती कि इनकी मम्मी ने बेबी की मालिश की है, बेबी को नहलाया है। कुछ इस तरह की बातें ज़रूर करती हैं, चाहे जो हो जाए। तो चलिए, यानी कि संडे का जो दिन था वो मम्मी इनके साथ स्पेंड नहीं कर पाई। सैटरडे को इवनिंग में ये आई ही थी और मंडे को इनकी मम्मी जॉब पर चली गई। तो भैया ये कैसा मिलने के लिए आना हुआ, ये कैसा क्वालिटी वाला टाइम स्पेंड करने के लिए आप आई थी कि इतनी बिजी थी आप व्लॉग भी नहीं बना पाई। मतलब जब ये आती हैं व्लॉग नहीं बनाती हैं तो इनका कहना होता है कि ये व्लॉग नहीं बनाएंगी, उसमें टाइम वेस्ट हो जाता है, ये टाइम स्पेंड करेंगे अपनी फैमिली के साथ। लेकिन प्रीतो, इस बार तो आपकी फैमिली ऑलरेडी बिजी थी, आपने खुद ही कहा कि आपकी मम्मी शादी में बिजी थी और नेक्स्ट डे तो वो जॉब पे चली गई थी। तभी जब अक्कू आपको लेने के लिए आने वाले थे, आप अकेली घर में ताला लगाकर खड़ी थी, तो टाइम कैसे स्पेंड हुआ उनके साथ? यानी कि आपकी मम्मी की बातें सही हैं इस बार कि आप वहाँ पर सिर्फ काम करने ही जाती हो। जो काम पेंडिंग थे, रखे हुए थे, आते ही लिस्ट आपके हाथ में थमा गई थी आपकी मम्मी, यानी कि घर पे एंटर भी नहीं किया था आपने, उससे पहले ही आपको लिस्ट बता दी गई थी कि आपको क्या-क्या करना है।
तो मतलब व्लॉग इसीलिए नहीं बन पाया क्योंकि आप काम में बिजी थी, राइट? तो गाइज़ इस तरह से प्रीतो ने जाने अनजाने में अपने व्यूअर्स को फाइनली ये चीज़ बता ही दी है कि वो यहाँ पर आकर सिर्फ और सिर्फ काम करती हैं और काम में इतना बिजी होती हैं कि व्लॉग बना ही नहीं पाती हैं। अब देखो इनके भाई पप्पू ने अपने व्लॉग में बताया था, वो रात का टाइम था जब वो सब्जी मंडी में थे, जब उनको प्रीतो वहाँ पर मिल गई थी, राइट? संडे को इनकी मम्मी शादी में बिजी थी, ये प्रीतो ने अपने व्लॉग में बता दिया है। साथ ही साथ प्रीतो ने ये भी बताया कि नेक्स्ट डे मम्मी जो है ऑफिस चली गई, भाई अपने काम पे चला गया है और वो पूरा दिन घर पे अकेली थी। और शाम को अक्कू चार या पाँच बजे की वो बातें कर रही थी कि उनको लेने आने वाले थे, जब वो घर को ताला लगाकर खड़ी थी, यानी कि वो पूरा दिन उस दिन घर पे अकेली थी, राइट? तो कुछ इस तरह से प्रीतो जो हैं अपना क्वालिटी वाला टाइम स्पेंड करती हैं अपने मायके जाने के बाद। तो गाइज मैं आप लोगों को यहाँ क्लियर कर दूं कि प्रॉब्लम इसमें नहीं है कि प्रीतो मायके जाके काम करती है, प्रॉब्लम इसमें है कि वो झूठ क्यों बोलती है। मतलब क्यों उसको शर्म आती है बताते हुए कि मैं मायके में काम करती हूँ। क्या शादी से पहले वो अपने मायके में काम नहीं करती थी और अभी भी करती है, तो उसको एक्सेप्ट करने में प्रॉब्लम क्या है? समझ नहीं आ रही ये बात सच में। अब देखो प्रीतो, आपकी मम्मी ऑफिस जाती हैं, वो सुबह जाती हैं, अर्ली जाती हैं, आप लोगों ने बहुत बताया है। रात को अंधेरा हो जाता है उनको आते आते, ये हमने आप लोगों के व्लॉग में देखा ही है। तो ऑब्वियसली उनको इतना टाइम नहीं मिलता होगा कि घर का पूरा रख रखाव कर पाएँ, और आप जाके करती होंगी, it's fine. लेकिन आपका भाई जो पप्पू है ना, <laughs> वो आपको क्रेडिट नहीं देता। वो उल्टा ये बोलता है कि प्रीतो यहाँ आई थी और पूरा घर है बिखेर के चली गई है, वो ये बोलता है। और हो सकता है शायद इसी रीज़न से प्रीतो सबको बता नहीं पाती कि वो घर जाके काम करती है और उसको टाइम ही नहीं मिलता व्लॉग बनाने में। क्योंकि देखो भैया, पप्पू तो क्रेडिट देगा didu को, सिर्फ didu के नाम क्रेडिट लिखना है कि didu ने घर सजाया, प्रीतो को कभी भी नहीं देगा, राइट? और शायद यही रीज़न है कि प्रीतो को छुपाना पड़ता है कि वो वहाँ जाके काम करती है। बाकी रीज़न तो वही जाने, क्योंकि मुझे तो समझ में नहीं आ रहा ये छुपाने का रीज़न क्या है। तो गाइज़ इस व्लॉग में आप लोगों ने ये भी देखा होगा कि प्रीतो ने अपनी सासू माँ के लिए भी शॉपिंग की, मतलब अपनी मम्मी के साथ साथ अपनी सासू माँ के लिए भी उन्होंने स्वेटर्स लिए थे जो जाकर उन्होंने अपनी सासू माँ को दिए। लेकिन अक्कू ने कहा कि मम्मी जो है वो खुश नज़र नहीं आ रही, तो उन्होंने रीज़न भी बताया अक्कू ने साथ के साथ कि हम लोग जो हैं वो प्रीतो को मना करते हैं कि वो ये शॉपिंग ना करे, हमारे लिए सामान ना लेकर आए। तो ये अक्कू को क्यों कहना पड़ा? शायद ये didu को ही लिए था, क्योंकि didu ने प्रीतो के ससुराल वालों पर दहेज का इल्ज़ाम लगाया था कि वो लोग डिमांड करते हैं।
शायद इसीलिए अक्कू ने अपने व्लॉग में ये क्लियर करना चाहा सबके सामने कि प्रीतो जो ये सामान लेकर आती है उसकी डिमांड हम बिल्कुल नहीं करते, वो अपनी इच्छा से लेकर आती है। तो गाइस अगर आप लोगों को याद हो, जब वो कीचड़ कीचड़ हुआ था उस टाइम प्रीतो की सिस्टर यानी कि प्रिया दीदू ने प्रीतो के ससुराल वालों पर दहेज का इल्ज़ाम लगाया था। कभी भी प्रीतो ने उस पॉइंट को क्लियर किया ही नहीं। बहन पे इल्ज़ाम लगे थे उसके लिए प्रीतो खड़ी हुई थी, लेकिन ससुराल वालों पर, हस्बैंड पर ये इल्ज़ाम लगे थे दहेज के, दहेज का जो एक बहुत बड़ी चीज़ है उसके बारे में प्रीतो ने कभी भी कुछ क्लियरली बोला ही नहीं। लेकिन आज उन्होंने ये चीज़ अपने व्लॉग में डालकर I think didu को जवाब देना चाहा है कि उनके ससुराल वाले दहेज की डिमांड नहीं करते हैं। अगर करते तो शायद प्रीतो ये वाला जो डायलॉग था अक्कू का कि हम लोग नहीं मंगवाते हैं, हम लोग तो बोलते हैं कि मत लाया करो, ये कट कर सकती थी प्रीतो, लेकिन प्रीतो ने ये चीज़ डाली है तो कहीं ना कहीं ये दीदू के लिए जवाब था कि वो प्रीतो भी अपनी सासू माँ के साथ जो अपने रिलेशंस अच्छे कर रही हैं, जैसे दीदू दिखाती हैं फ्रेंड फ्रेंड टाइप रिलेशनशिप अपनी सासू माँ के साथ, तो प्रीतो भी कहीं ना कहीं वही करने की कोशिश कर रही हैं। और अक्कू ने क्लियर बता दिया है कि वो डिमांड नहीं करते हैं और प्रीतो ने ये बातें अपने व्लॉग में डालकर दीदू के लिए जवाब दे दिया है। गाइस आप लोगों को याद हो जब प्रीतो अपने मायके आई थी लड़ाई करके, उस टाइम काफ़ी सवाल उठ रहे थे इनकी बहन पे कि उन्होंने बच्चे को क्या गिफ्ट दिया, क्या गिफ्ट दिया, क्योंकि उन्होंने उस टाइम तक कुछ भी गिफ्ट नहीं किया था। प्रीतो ने मायके आते ही एक व्लॉग बनाया था जिसमें उन्होंने दिखाया कि उनकी सिस्टर ने उनको क्या-क्या गिफ्ट दिए हैं। उसमें सबसे अहम था एक कार सीट जो बहुत ही छोटे साइज़ की थी, I think new born baby के लिए ही थी। मतलब जो उनकी कार सीट थी वो आज तक कभी यूज़ में नहीं देखी है। अब ये नहीं पता वो कार सीट घर में आई थी सिर्फ और सिर्फ व्लॉग बनाने के लिए आई थी, उसके बाद रिटर्न मार दी गई है या क्या था क्या नहीं था, क्योंकि इनके व्यूअर्स इनको कमेंट बॉक्स में बहुत बार लिखा कि कार सीट यूज़ करो, कार सीट यूज़ करो, लेकिन उस व्लॉग के बाद उस कार सीट की कभी शक्ल तक नहीं देखी है। अब सेकंड चीज़ आती है स्ट्रोलर्स की। I think दो दो स्ट्रोलर्स हैं इनके घर में, लेकिन यूज़ एक भी नहीं करते हैं ये लोग। भैया तो खरीदे किस लिए थे? अभी देख लो ये लोग मॉल में घूमने के लिए गए हैं। बच्चे को ऑब्वियसली ऐसे गोद में उठाना हाथ दर्द करता ही है और बच्चा भी परेशान होता ही है, तो यहाँ पर ही उसका यूज़ कर सकते थे इजीली। एक बार पहले भी ये दोनों जब घूमने गए थे, पहाड़ों में घूमने के लिए गए थे, जब इनकी लड़ाई हुई थी तब भी, मतलब आप उस स्ट्रोलर का यूज़ क्यों नहीं कर रहे? वो किस लिए लिया है? सिर्फ व्लॉग बनाने के लिए लिया है कि देखो हमारे पास स्ट्रोलर है। स्ट्रोलर से इतना आसान हो जाता है घूमना फिरना, आसान हो जाता है, बच्चे के लिए सोना आसान हो जाता है। आपके हाथों में इतना इजीली नहीं सो पाता, बच्चे के लिए भी मुश्किल होता है कि कैसे सोए वो। तो वो जो आपका स्ट्रोलर है उसको यूज़ करो। आपको लोग बोल बोल कर थक चुके हैं। <laughs> मुझे समझ, सच में समझ में नहीं आता कि सिर्फ लोगों की देखा देखी, अच्छा बच्चे के लिए स्ट्रोलर भी होता है खरीद लो, कार सीट भी होती है खरीद लो, कैप भी पहनी होती है खरीद लो, कपड़े भी होते हैं ये वाले भी, इस कंपनी के उस कंपनी के, मतलब ढेर लगाना है चीज़ों का लेकिन यूज़ नहीं करना कुछ भी।
अगर आपको चीज़ें यूज़ ही नहीं करनी है तो खरीदते क्यों हो? और लोग आपको कमेंट कर रहे हैं तो वो आपकी भलाई के लिए, आपके बच्चे की भलाई के लिए ही कर रहे हैं। लेकिन नहीं, सुनना नहीं है उनको, बच्चे को हाथ में उठा के गोदी में उठाए उठाए ही घूमना है और फिर परेशान होते रहते हैं, हाथ दर्द कर रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है। तो कुछ ये वाली जो बातें हैं ना वो भी सच में समझ से बाहर हैं कि ऐसा क्यों करते हैं। मतलब देखो चलो एक बार भूल जाता है इंसान, दो बार भूल जाता है, पर आप जब जा रहे हो स्पेशली मॉल में तो भैया सच में मैं अपने खुद के पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ कि बहुत यूज़फुल होता है। और एक्चुअली जब आपके पास ऑलरेडी है तो उसको क्यों नहीं यूज़ कर रहे? मतलब ये नहीं है कि भैया सब लोगों को ख़रीदना है, चाहे आप ख़रीद सकते हो या नहीं ख़रीद सकते हो, ऐसा नहीं कह रही, लेकिन एटलीस्ट जिसके पास है वो यूज़ क्यों नहीं कर रहा, ये बात सच में अजीब है। तो अक्कू एंड प्रीतो, अगर लोग आपको आपके कमेंट बॉक्स में कुछ आपको सजेस्ट कर रहे हैं तो उस पर थोड़ा सा ध्यान दो, वो आप लोगों की भलाई के लिए ही है। अब बच्चे का जो बैकपैक था वो हैवी था, अक्कू बोल भी रहा था कि दर्द हो रहा है कंधे में, उसको उठा के रखना। देखो स्ट्रोलर होगा तो बैग भी आ जाएगा और बेबी भी इजीली सेट हो जाएगा उस, तो बच्चे के लिए भी कंफर्टेबल होगा और आपके लिए भी कंफर्टेबल होगा। आपके व्यूवर्स ने कुछ कमेंट्स किए हैं तो उसको अमल में भी लाइएगा।